हेलो दोस्तों सौगत है आपका मेडिसेन ड्रियूस टिप्स यूट्यूब चैनल पर आज हम सुड़ों में मुपी केम ओइन्मेंट के बारे में पूरी जांग कर लेने वाले मुपी केम ओइन्मेंट का मुक्तों पोयोग स्किन इंफेक्शन होने की समस्या दूर करने में किया यह डॉक्टर के परची पर मिलने वाली क्रीमें बात करते हैं इसमें मुझूद के बारे में मुपी केम ओइन्मेंट में मुपी रोसीन आईपी 2% यह गंटेन समझते हैं बात करते हैं इस क्रीम की उज़स के बारे में डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तमाल करते हैं इस क्रिम का अपुएक स्कीन में होने वाले Bacterial Infection की समस्या दूर करने के लिए किया जता है इसे Implantigo की समस्या दूर करने के लिए भी Doctorios करते हैं Implantigo यह बाहरी तौचा के परत्में होने वाली समस्या है जिसे Epidermis भी करते हैं इस समस्या को दूर करने के लिए भी डॉक्टर स्क्रीम का इस्तमाल करते हैं। इसे स्कीन इंफेक्शन होने की समस्या दूर करने के लिए भी डॉक्टर यूज़ करते हैं। इस क्रीम का अन्यूद जानने के लिए आप अपने डॉक्टर या फार्मसिस से संपर्क कर सकते हैं, बात करते इस क्रीम को इस्तमाल करने के तरीके के बारे में, आप अपनी समस्या बताकर इस क्रीम का इस्तमाल करने के तरीका अपने डॉक्टर या फार्मसिस से पुछ ले, याद रखे दोस्तों, इस क्रीम को हमेशा अपने डॉक्टर की सला से ही यूज करें। इस क्रीम को इस्तमाल करने से पहले, अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ कर ले, और इस क्रीम को इन्फिक्शन वाली जगा पर लगा दे। आप इसे तीन से पास दिन उदक यूज कर सकते हैं, इस क्रीम का यूज दस दिन से ज्यादा तक न करें। इस क्रीम के इस्तमाल से अपको एलर्जी, खुजली, जलन, स्कीन लाल होना, खासी आना ये कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं। प्रिकोशन इस यूज करते समय साओ दन्या अगर आप पहले से कुई अनिक क्रीम, मेडिसीन, टैबलेट ले रहे हो तो उसके सुझना अपने डॉक्टर या फार्मसिस को आवशिदे इस वज़े से इस क्रीम का ड्रग इंट्रेक्शन होने की संभावना कम होती है इस क्रीम को ज्यादा दिन तक यूज ना करे जब तक आपकी डॉक्टर ने कहा है तब तक ही इस यूज करे दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिले हो तो वीडियो को लाइक करे और Medicine Reviews Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करे उस चैनल पर आपको हमेशा Medicine Reviews नत रहेंगे Thank you for watching this वीडियो झाल